Hello everyone, welcome back to my channel. आज है 25 जनवरी और मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। इसी के साथ आज का अपना जो करंट अफेयर की क्लास है उसको स्टार्ट करते हैं। बेसिकली आज क्या क्या पढ़ेंगे, टेरर लिस्टिंग के बारे में, जहाँ पे जो मास्टरमाइंड रहे हैं इनको ग्लोबल टेररिस्ट घोषित कर दिया गया है, ठीक है। और साथ में ये है चरादियो मैडम्स, तो इनके बारे में भी देखेंगे, मीज़ल और रूबेला के बारे में भी देखेंगे। और नॉन ब्राह्मण्स सॉरी नॉन हिंदूज़ को अलाउ नहीं किया जाता जगन्नाथ टेम्पल के अंदर, तो क्यों नहीं किया जाता उसको भी देखेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो सबसे पहला टॉपिक हमारा यही रहेगा कि नॉन हिंदूज़ को अलाउ नहीं किया जाता जगन्नाथ टेम्पल में, उनकी एंट्री बैन है। रिसेंटली जो गवर्नर है उड़ीसा के गणेशी लाल, उन्होंने कहा है कि भाई फॉरेन नेशनल्स को भी अलाउ करना चाहिए, ठीक है। जो वर्ल्ड फेमस जगन्नाथ टेम्पल है पुरी के अंदर, वहाँ पे इनको भी एंट्री मिलनी चाहिए। लेकिन करंटली जो हिंदूज़ है ना, केवल उन्हीं को एंट्री अलाउ है टेम्पल के अंदर जाने की। A sign at the Lions Gate, जो मेन एंट्री है, जो मेन एंट्रेंस है टेम्पल की, जिसको लायंस गेट भी बोला जाता है, वहाँ पे ये क्लियरली मेंशन है, वहाँ पे पूरे साफ साफ क्लियरली मेंशन है, लिखा हुआ है कि केवल हिंदूज़ को ही अलाउड है अंदर जाना। यहाँ पे रीज़न है कुछ कि क्यों उनको अलाउ नहीं किया जाता, why are the non Hindus not allowed in Jagannath temple. It had been practice for the even centuries that through there is no clearly articulated reason for it. तो यहाँ पे क्या कहा जाता है कि ये सेंचुरीज से, मतलब कई uh, दशकों से या फिर कई सौ सालों से ये प्रथा चलती आ रही है कि यहाँ पे केवल हिंदूज़ को ही अलाउड है। कुछ हिस्टोरियंस का ये कहना है कि जितने भी जो हिस्ट्री के ज्ञाता हैं उनका ये कहना है कि टेम्पल के ऊपर काफ़ी मुस्लिम रूलर्स ने मल्टीपल अटैक किए हैं, है ना, जिसकी वजह से जो वहाँ के लोगों के सेंटिमेंट है वो भी हर्ट हो गए थे। और इस वजह से यहाँ पे उनके लिए क्या है ना, जो भी दूसरे रिलीजन के लोग हैं उनके ऊपर टेम्पल में एंट्री बैन कर दी गई थी। और कुछ का कहना है कि ये प्रैक्टिस टेम्पल जब से बना है ना तब से प्रचलित है, तब से चली आ रही है। लॉर्ड जगन्नाथ को किस नाम से भी जाना जाता है? पतिता बापन, जिसका मतलब क्या है, saviour of the downtrodden. Downtrodden वो होते हैं लाइक जो गरीब हो गया है ना, और मतलब बिल्कुल थके हारे इंसान जो होते हैं, तो उनको बोला जाता है डाउनट्रोडन। तो मतलब उनके सेवियर हैं, उनको उनकी रक्षा करने वाले हैं। कौन? Lord Jagannath. So it is believed that all those who are barred from entering the temple because of religious reasons Get privilege of a darshan of Lord in the form of Patitapaban at Lions Gate. तो यहाँ पे क्या कहा गया है कि जो जो इंसान यहाँ पे, जो भी लोग यहाँ पे आना चाहते हैं अंदर, लेकिन ड्यू टू रिलीजियस रीजंस, मतलब धर्म के रीजन के कारण अगर वो अंदर नहीं जा पा रहे, तो उनको एक प्रिविलेज भी मिल जाता है। कहना है मतलब टेंपल वालों का क्या मानना है कि उनको पहले दर्शन मिलते हैं लॉर्ड जगन्नाथ के, किस फॉर्म में, पतितावापन, यानी कि वो उनकी सेवा करते हैं या मतलब उनका उनको बचाते हैं प्रॉब्लम से, ठीक है। जो लायंस गेट है यानी कि मेन एंट्रेंस है। एग्जाम्पल की बात करें तो उन्नीस सौ चौरासी के अंदर इंदिरा गांधी जी की एंट्री यहाँ पे बैन कर दी गई थी क्योंकि उन्होंने नॉन हिंदू से शादी की थी, इस वजह से इनकी एंट्री भी यहाँ पे आ, एंट्री को भी अपोज किया गया था। 2005 में एक थाई प्रिंसेस आई थी तो वो भी टेंपल के अंदर एंट्री नहीं कर पाई थी, उन्होंने भी दूर से इसको देखा था क्योंकि फॉरेनर्स को यहाँ पे आना अलाउड नहीं है। 2006 के अंदर भी कुछ स्विस स्विट्ज़रलैंड के सिटीजन्स थे जिनको एंट्री नहीं दी गई, बैन कर दिया गया था, आई मीन डिनाई कर दिया गया था उनको कि उनका क्या था ना, जो रिलीजन क्या था, क्रिश्चियन था। <clears throat> What are the key facts about Jagannath temple? ये माना जाता है कि इसको बारहवीं सेंचुरी के समय पे किंग अनंतवर्मन चोडगंगा देवा इनके द्वारा बनाया गया था और जो कि ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी से थे। जगन्नाथ टेम्पल को यमुना यामनिका तीर्था भी बोला जाता है, यामनिका तीर्थ। अकॉर्डिंग टू हिंदू बिलीव्स, जो हिंदू बिलीव्स हैं, धारणाएं हैं, उनकी अगर माने तो यहाँ पे यमराज की पावर भी ख़त्म हो जाती है, ठीक है। यमराज को गॉड ऑफ डेथ बोला जाता है कि मृत्यु का भगवान है, उसकी पावर्स भी यहाँ पे आके शून्य हो जाती है, जीरो हो जाती है, तो वो भी अपनी पावर्स यहाँ पे यूज़ नहीं कर पाता। ऊपर से इस टेंपल को वाइट पगोड़ा भी बोला जाता है और चार धाम के जो भी मंदिर हैं, जो भी श्रृंखला है, उसका ये पार्ट है। जैसे कि बद्रीनाथ हो गया, द्वारका हो गया, तो फिर पुरी आता है, पुरी में Jagannath temple, then Rameswaram. The temple is known for its unique architecture, जिसके अंदर एक मैसिव कंपाउंड वॉल है, ऊपर से लार्ज टेंपल कॉम्प्लेक्स है जिसमें काफ़ी बड़े बड़े टावर्स हैं, मल्टीपल हॉल है, श्राइन्स हैं। और जो टेंपल का मेन अट्रैक्शन है वो है इसकी एनुअल रथ यात्रा। रथ यात्रा तो आपने देखा ही होगा, जहाँ पे जो ये इस मंदिर में जो तीन भगवान हैं, जो डाइटीज़ हैं, लॉर्ड जगन्नाथ हो गया, लॉर्ड बालाभद्र हो गया, देवी सुभद्रा होगी, इनको आ, मतलब इनके जो चैरियट है, है ना, आ, उनके ऊपर बैठा के उनकी यात्रा निकाली जाती है। और ऊपर से टेंपल को इसकी यूनिक फूड ऑफरिंग के लिए भी जाना जाता है, जिसको महाप्रसाद बोला जाता है, जो इसी के टेंपल के किचन के अंदर बनाया जाता है।
अब बात करते हैं उड़ीसा के अंदर और कौन-कौन सी पॉपुलर जगहें हैं। पहला हो गया कोणार्क सन टेम्पल, और देन हो गया लिंगराज टेम्पल, फिर हो गया तारा तारिणी टेम्पल। तो ये एक बार आप जाके गूगल पे चेकआउट भी कर लेना। अब बात करते हैं मीजल्स वर्सेस रूबेला। न्यूज़ में क्यों है? India has set a target to eliminate measles and rubella by twenty twenty three. दो हज़ार तेईस तक इसको ख़त्म करने का प्रण लिया है, जो कि इसकी पहले वाली डेडलाइन 2020 थी जो मिस हो गई थी due to variety of reason और disturb disruption due to pandemic. Pandemic की आ, आ जाने की वजह से काफ़ी प्रोग्राम बीच में रुक गए थे। <clears throat> 2019 के अंदर INDIA ने अडॉप्ट कर लिया था गोल कि भाई मीसल्स और रुबेला को हम 2023 तक ख़त्म कर देंगे, मतलब 2020 वाला हम अचीव नहीं कर पाए थे। अब बात करते हैं मीज़ल्स है क्या। ये हाईली कॉन्टेजियस वायरल डिजीज़ है, ठीक है, वायरल डिजीज़ है जिसकी वजह से काफ़ी बच्चों की डेथ हो जाती है globally. It is caused by single stranded enveloped RNA virus, virus की वजह से हो जाती है, ठीक है, जिसको क्लासीफाई किया गया है in the member of genus morbi Morbillivirus virus in the Paramyxoviridae family के अंदर। जो इकोनॉमिकली वीकर बैकग्राउंड से जो बच्चे आते हैं, बिकॉज वो देखो काफ़ी माल न्यूट्रिशंस होते हैं, है ना, उनकी बॉडी में विटामिन्स मिनरल्स इन सब की कमी रहती है और इस वजह से उनकी इम्यूनिटी क्या है ना बहुत कमज़ोर होती है और वो ज़्यादातर ज़्यादा बीमारियों के शिकार होने का उनको खतरा रहता है। अब बात करते हैं रूबेला की, जिसको जर्मन मीसल्स भी बोला जाता है। ये भी कॉन्टेजियस से काफ़ी ज़्यादा फैलती, वायरल इन्फेक्शन इसमें भी होता है। ये भी बच्चों को और यंग अडल्ट्स को अपना शिकार बनाती है और ये रूबेला वायरस से होती है, जो कि एक सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए वायरस होता है। Rubella infection in pregnant women में कॉज डेथ और congenital defect known as CRS, मतलब कॉन्जेनाइटल रूबेला सिंड्रोम भी हो जाता है जो प्रेग्नेंट वुमेन्स है और उनकी कई बार डेथ भी हो जाती है। Rubella is not the same as measles, measles की तरह सेम तो नहीं है, बट इसकी जो दो इलनेस है लाइक इसके कुछ साइंस और सिम्टम्स कुछ हद तक रूबेला जैसे ही। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, होल्ड ऑन। यहाँ पे देखो मीसल्स और रूबेला, मतलब ज़्यादा बहुत ही मतलब जो इसके सिम्टम्स है ना काफ़ी कॉमन है और उनके अपीयरेंस भी काफ़ी हद तक सेम है। What is global and Indian scenario of measles and rubella? Indian scenario और पूरे वर्ल्ड का मतलब ग्लोबली लेवल पे इसका सिनारियो देखते हैं। The measles virus is one of the world's most contagious human virus that kill more than one lakh children every year. हर साल एक लाख बच्चों का ये अपना शिकार बना लेता है और इसकी वजह से उस उनकी डेथ हो जाती है। और पिछले 20 साल के अंदर जैसे ही इसकी वैक्सीन आई उसकी वजह से करीबन 30 मिलियन डेथ, ठीक है, 30 मिलियन डेथ यहाँ पे हम अवॉइड कर चुके हैं।
ड्यूरिंग 2010 से 2013 के बीच में INDIA ने फेज मैनर के अंदर मीज़ल को ख़त्म करने के लिए एक इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम स्टार्ट किया, जहां पे वैक्सीन वगैरह लगाई गई थी 9 से 10 साल के बच्चों को 14 स्टेट्स के अंदर, जिसके अंदर 119 मिलियन बच्चों को क्या है ना वैक्सीन यहाँ पे लगाई गई। फिर मिशन इंद्रधनुष को लॉन्च किया गया 2014 के अंदर ताकि वैक्सीनेशन को और ज़्यादा बढ़ाया जाए। 2017 से 21 तक की बात करें तो INDIA ने नेशनल स्ट्रेटेजिक प्लान बनाया, जहाँ पे मीसल और रूबेला को ख़त्म करने की बात कही गई। During the same period government ने इंट्रोड्यूस करवाया रूबेला कंटेनिंग वैक्सीन आरसीवी, जिसको रूटीन इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंदर डाल दिया गया, यानी कि मिशन इंद्रधनुष हो गया और बाकी के जितने भी डिफरेंट डिफरेंट जो मिशंस हैं, है ना, गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं, उनके अंदर में इसको डाल दिया गया। दिसंबर 2021 की बात करें तो 5 ऐसी कंट्रीज़ थी जिन्होंने मीसल को बिल्कुल एलिमिनेट कर दिया, जैसे कि भूटान हो गया, कोरिया हो गया, मालदीव्स, श्रीलंका, ये तमोर लेसेटे। तो ये कुछ 5 कंट्रीज़ हैं जहाँ से मीसल्स बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। और मालदीव और श्रीलंका की बात करें तो इन्होंने इनको स्टेटस मिला था रूबेला एलिमिनेशन स्टेटस 2021 में। What are the measures to curb the MR? Measles और रूबेला को रोकने के लिए क्या क्या मेजर्स यहाँ पे लिए गए हैं? पहला तो वैक्सीनेशन, 41 करोड़ बच्चों की यहाँ अभी तक क्या है ना वैक्सीन लगाने का टारगेट गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया। ये हमने अभी देखा ही था, जहाँ पे नौ सा नौ महीने या फिर उससे कम के बच्चों को सिंगल शॉट एमआर वैक्सीन दी गई। एमआर का मतलब क्या है? मीसल एंड रूबेला वैक्सीन, ठीक है। और कौन कौन से दूसरे प्रोग्राम्स चलाए गए? यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम हो गया, मिशन इंद्रधनुष हो गया, फिर इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष, मतलब उसको और तेज़ी से बड़े स्तर पर करने की बात यहाँ पे की गई। देन वैक्सीन को भी कुछ अलग अलग फॉर्म्स में लगाया गया, जैसे कि एमआर वैक्सीन होगी, एमएमआर वैक्सीन होगी, ठीक है, मीसल मम्प्स और rubella, then measles mumps rubella varicella, जो इसका शायद कोई नया कॉम्बिनेशन आ गया होगा, तो उस वजह से एक नई वैक्सीन की भी यहाँ पे बात की गई। अब बात करते हैं चाइरिडियो मैडम्स। तो ये जगह आपको एक थोड़ा सा पिरामिड टाइप, पिरामिड तो नहीं कह सकते बट ये देख लो एक बार को, ठीक है ना, इसको अच्छे से देख लो और फिर पढ़ते हैं इसके बारे में। सेंटर ने डिसाइड किया है असम का, असम के अंदर है, इसको क्या बोलते हैं, चाइरिडियो मैडम्स, जो कि अहोम के equivalent, Ahom equivalents of the ancient Egypt Egyptian pyramid, कि भाई इसको है ना एंशिएंट जो इजिप्शियन पिरामिड्स हैं उनके इक्विवेलेंट माना गया है for the UNESCO World Heritage Centre this year, इस साल के लिए।
और ये रिप्रेजेंट करता है मतलब कितना पुराना है, तेरह से तेरह से उन्नीसवीं सदी पुराना है ये, ठीक है। यहाँ पे काफ़ी मतलब किंग वगैरह जो होते थे या फिर अहोम जाति के जितने भी लोग होते थे तो उनको यहाँ पे दफनाया जाता था। Ahom preferred to place the departed family members of Charaideo where the first king Sukapha was laid to the rest. जो इनके पहले किंग थे सुकापा, उनको यहाँ पे दफनाया गया था। The historical chronicle inform that wives, इनकी बीवी, इनके अटेंडेंट्स, इनके पेट एनिमल्स और huge quantity of valuable items यहाँ पे दफनाए गए हैं किंग के साथ साथ में, ठीक है। और इसको इनके जो मोटर रिमेन्स हैं इनके मेंबर्स के, जो अहोम रॉयल्टी मतलब जो बड़ी फैमिली से, किंग की फैमिली से थे, उनको भी यहीं पे दफनाया गया है। और 18वीं सदी के बाद में अहोम रूलर्स ने हिंदू मेथड को अपना लिया गया क्रीमेशन के लिए। जैसे कि हमारे यहाँ पे क्या है ना, आ, क्या करते हैं, अंतिम संस्कार करते हैं, ठीक है, हम हिंदुओं के अंदर दफनाते नहीं हैं। तो वैसे ही अहोम जो रूलर्स थे इन्होंने भी जो जैसे हिंदू दफनाते हैं वैसे ही आ, वही मेथड को अपना लिया गया था। अब बात करते हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक, ठीक है, टेरर लिस्टिंग की। जनवरी 16 को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने ये अनाउंस किया कि इन्होंने अब्दुल रहमान माकी, जो कि पाकिस्तानी बेस्ड डेप्टी चीफ थे लश्कर तैयबा के, है ना, और साथ ही साथ ब्रदर इन लॉ थे छब्बीस ग्यारह मास्टरमाइंड हाफिज़ सईद के, इनको बारह सौ सड़सठ लिस्ट ऑफ डेजिग्नेटेड टेररिस्ट के अंदर डाल दिया गया है, है ना। इसको पूरा ग्लोबल टेररिस्ट घोषित कर दिया। ये दिख रहा है ना आपको, इसके काफ़ी बयान भी आते रहते थे बीच में, तो इसको डाल दिया गया है। The move was welcomed by India along with US has jointly proposed Maki's name for UN sanction in June last year. Last year India और US ने इसके ऊपर सैंक्शन लगाने के लिए लास्ट ईयर जून के अंदर मतलब क्या है ना अर्जी डाली थी, जहाँ पे चाइना ने इसको होल्ड पे रखवा दिया था। अब बात करते हैं what is UNSC 1267 committee. इसको पहली बार 1999 में सेटअप किया था, बाद में इसको अपडेट किया गया 2011 और 15 के अंदर, और और स्ट्रेंथन किया और मजबूत किया 2001 के अटैक के बाद में। इसको क्या और दूसरे नाम से भी जाना जाता है, दैसे या फिर Al Qaeda sanction committee. It comprises all the permanent and non permanent member of UNSC. UNSC के जितने भी परमानेंट पांच मेंबर्स हैं और जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं सारे के सारे इसके अंदर मौजूद हैं। जो बारह सौ सड़सठ की जो लिस्ट है टेररिस्ट की ग्लोबल लिस्ट, उसके अंदर यूएनएससी ने स्टैंप मार के इसको घोषित कर दिया। और यहाँ पे है ना बेसिकली पाकिस्तानी, काफ़ी पाकिस्तानी नेशनल्स और रेजिडेंट्स इस लिस्ट के अंदर शामिल है। मतलब पाकिस्तान ने कुछ और हासिल नहीं किया, बस यही खिताब हासिल किए हैं कि इनकी आ, इनके है ना सबसे ज़्यादा टेररिस्ट इस सूची के अंदर है। ये जो कमेटी है काफ़ी इम्पोर्टेंट कमेटी है और काफ़ी एक्टिव है, मतलब इस तरह की टेररिज्म टेररिज्म को लड़ने के लिए, ठीक है, उसको रोकने के लिए। और इस वजह से इसको अलकायदा और इस्लामिक स्टेट ग्रुप जितने भी हैं उनके खिलाफ ये खड़ी रहती है। यहाँ पे डिस्कस किया जाता है यूएन के एफर्ट्स को to limit the movement of terrorist, specially those related to travel bans, जिनके ऊपर ट्रैवलिंग बैन्स लगे हुए हैं ज़्यादातर उनके ऊपर इनके नज़र रहती है। और जिनके जितने भी एसेट्स वगैरह होते हैं, जैसे कि ज़मीन जायदाद होगी, बैंक अकाउंट्स हो गए, तो सब कुछ फ्रीज हो रखा हो है ना। और उनके ऊपर आर्म्स वगैरह के, ठीक है, आ, क्या कहते हैं, स्मगलिंग के उनके ऊपर क्या है, किसी भी तरह के आरोप हो तो वो सब इनकी नज़र में रहते हैं। कोई भी मेंबर यहाँ पे प्रपोजल सबमिट कर सकता है किसी भी इंडिविजुअल के ख़िलाफ़ कि भाई इसको इस लिस्ट में डाल दिया जाए। और उस प्रपोजल के ऊपर क्या है ना, एक्ट करने के लिए, लाइक क्या है, पार्टिसिपेट करने के लिए यहाँ पे देखा जाता है कि वो फाइनेंसिंग उसकी कैसे होती है, उसकी प्लानिंग कैसे होती है, कैसे उसको सब कुछ मिलता है, कैसे प्रिपेयर करता है और उसने क्या-क्या एक्ट की गई करी है मतलब इन पास्ट, या वो किसी भी तरह से दाइश या फिर अलकायदा से कनेक्टेड है या उनके किसी भी सेल से। तो ये सारी चीज़ें उस प्रपोजल के अंदर देखा जाता है। बाद में डिसीज़न लिया जाता है उसको लिस्ट करने के लिए या फिर डीलिस्ट करने के लिए। और ये कौन फैसला लेता है, जितने भी मेंबर होते हैं ना, जो भी जो जो भी मेंबर्स हैं यूएनएससी के, उन सबको भेजा जाता है। और बाद में अगर कोई भी मेंबर उसके ऊपर किसी भी तरह का ऑब्जेक्शन नहीं उठाता है विद इन फाइव डेज़, तो उस प्रपोजल को अडॉप्ट कर लिया जाता है, ठीक है, उसको फिर लिस्ट में डाल दिया जाता है। लेकिन कोई भी कमेटी का मेंबर उसके ऊपर टेक्निकल होल्ड डाल सकता है, जैसे कि चाइना ने यहाँ पे डाला था, ये दिख रहा है ना आपको, होल्ड ऑन, तो ये यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे चाइना ने होल्ड डाल दिया था, चाइना बेशरम है, तो यहाँ पे टेक्निकल होल्ड डाल सकते हैं किसी भी प्रपोजल के ऊपर। और वहाँ पे वो और इन्फॉर्मेशन मांग सकते हैं प्रपोजिंग मेंबर से कि भाई तूने इसका नाम दिया है तो मेरे को थोड़ी सी और जानकारी दे ताकि मैं सेटिस्फाई हो सकूँ और फिर अपनी यहाँ से ग्रीन सिग्नल दे सकूँ। पेंडिंग इश्यूज़ को फिर बाद में रिजोल्व कर लिया जाता है, करीबन विद इन सिक्स मंथ में आपको इसको रिजोल्व करना जाता है, करना पड़ेगा। But the member of the state that had placed the hold may ask for additional three month, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा तीन महीने और आप मांग सकते हो। लेकिन at the end of this period अगर किसी भी तरह का ऑब्जेक्शन नहीं उठाया गया तो उनकी जो जितन जो भी प्रपोजल था उसको अप्रूव मान लिया जाएगा। अब यहाँ पे क्या था, what did the joint proposal say. According to the joint submission June 2022 के अंदर जो सबमिशन डाला गया था कि इसको ग्लोबल टेररिस्ट की कैटेगरी में डाल दो, जिसको अभी एक्सेप्ट कर लिया गया है, Maki is al Qaeda designated individual, यानी कि क्यू डी आई, ठीक है, Q D I four thirty three इसका नंबर है, या फिर कैदी चार सौ तैंतीस बोल सकते हो इसको, ये लग भी वैसा ही रहा है और है भी ये। सिक्सटी नाइन ईयर ओल्ड है ये, ठीक है, उन उनहत्तर साल का अब्दुल रहमान माकी।
Has been the deputy Amir of Lashkar-e-Taiba and head of its political affair wing. India had significantly had Maki responsible for the number of terror attacks. इसने INDIA के अंदर काफ़ी टेरर अटैक करवाए हैं। एक तो रेड फोर्ट पे जो अटैक हुआ था, फिर छब्बीस ग्यारह मुंबई जो अटैक हुआ था वहाँ पे भी इसका हाथ था। और जम्मू कश्मीर के अंदर जो यूथ है, वहाँ के जो बच्चे हैं उनको भड़काने का काम भी बेसिकली इसी का है, ठीक है। वहाँ पे जितनी भी फंडिंग वगैरह है यही सब प्रोवाइड करवाते हैं। लश्कर तैयबा हो गया, जैसे मोहम्मद हो गया, तो ये जितने भी टेररिस्ट ग्रुप है यही सब इनको क्या है ना, जितनी भी फंडिंग है वो प्रोवाइड करवाते हैं। INDIA ने माकी को अपनी मोस्ट वांटेड टेररिस्ट लिस्ट के अंदर डाला हुआ है, जो कि यूएपीए की जो लिस्ट है उसके अंदर भी इसको डाल रखा है। और ऊपर से US ने तो इसके ऊपर क्या है ना, इसको 2010 के अंदर ही डेजिग्नेटेड ग्लोबल टेररिस्ट घोषित कर दिया था और इसके ऊपर दो मिलियन डॉलर, ठीक है, टू मिलियन डॉलर यानी कि बीस लाख डॉलर का इनाम रखा गया था कि भाई कोई अगर हमको ऐसी इन्फॉर्मेशन दे दे जिससे हम इसको लटका सकें, है ना, तो उसको हम दो मिलियन डॉलर रिवॉर्ड देंगे। तो ये थी आज की न्यूज़, करंट अफेयर जो भी। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा। अगर इसकी पीडीएफ वगैरह आपको चाहिए तो मेरे Telegram पेज पे जाके आप ले सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी कोई भी समस्या हो या कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अपनी अगली क्लास में।